नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा 10 एक्सरसाइज 7.2 का सातवां प्रश्न करने जा रहे हैं। देखिए बच्चों, प्रश्न है, बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दो कोमा माइनस तीन है तथा बी के निर्देशांक एक कोमा चार है। तो सबसे पहले हम एक वृत्त बना रहे हैं। ओहो, ओके सॉरी, थोड़ा सा मेरा हाथ यहाँ फिसल गया है। सबसे पहले हमने ए बी एक वृत्त बनाया और ये इसके केंद्र से होता हुआ एक व्यास बनाया है। ये व्यास है ए बी। अब प्रश्न के अनुसार हमें ए के निर्देशांक निकालने हैं। बी के निर्देशांक हमें देखिए जिसका केंद्र दो कोमा तीन, दो कोमा माइनस तीन, यानी ये ओ के निर्देशांक है दो कोमा माइनस तीन, बी के निर्देशांक है एक कोमा चार। अब बच्चों देखने वाली बात इसमें यह है कि हम इसे कैसे हल करें। थोड़ा सा आप सोचिए, यदि ये एक वृत्त है तो ओ बी क्या होगी इसकी एक त्रिज्या, ओ ए क्या होगी इसकी दूसरी त्रिज्या, दोनों त्रिज्याएं आपस में बराबर होंगी। इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि ए बी यदि एक व्यास है तो ओ जो है इसको दो बराबर भागों में बांट रहा है। इसका मतलब जितना ए ओ होगा उतना ही ओ बी होगा, क्योंकि ये दोनों ही इस वृत्त की त्रिज्याएं हैं। इसका मतलब इन दोनों का जो अनुपात होगा आपस में एक रेशियो एक होगा, है ना बच्चों। तो अब आप समझे हमें इसमें क्या करना है। आशा करता हूँ अभी तक आपको थोड़ा सा हिंट मिल गया होगा। देखिए निर्देशांक पता है, इसके नहीं पता, बीच वाले के पता है, हमें अनुपात पता है, हम इसमें विभाजन सूत्र लगाएंगे। ठीक है बच्चों, तो हम सबसे पहले लिखेंगे, मान लो ए के निर्देशांक हैं कुछ भी आप मान सकते हैं। मैं मान रहा हूँ एम, एम तो नहीं, के कोमा एल, ठीक है बच्चों, के कोमा एल, ये ए के निर्देशांक हो गए एल। अब देखिए विभाजन सूत्र के अनुसार विभाजन सूत्र के अनुसार यदि बीच में एक बिंदु है जो इसको दो भागों में बांटता है तो इस बीच वाले बिंदु के जो निर्देशांक हैं दो कोमा माइनस तीन, ये किसके बराबर होने चाहिए? याद है ना आपको, एक्स वाई बराबर M into X one plus N M two into M one into X two plus M two into X one, ऐसे ही था ना बेटा। तो देखिए एम ओ एम वन और एम टू है one, one into X two, X two है वन प्लस एम टू है one into X one, X one है के बटा one plus one, M one plus M two यानी वन प्लस वन। इसी प्रकार से वाई के निर्देशांक होंगे one into Y two, one into four plus one into L बटा M one plus M two यानी कि वन प्लस सेवन। इसे हम आगे हल करते हैं बच्चों। देखिए लेफ्ट साइड पे है दो कोमा माइनस तीन बराबर होगा one into one one plus K into one है के बटा वन प्लस वन है two comma one into four होगा four plus one into L होगा एल बटा वन प्लस वन होगा टू। अब देखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड ये दोनों बराबर हैं, तो x निर्देशांक x निर्देशांक के बराबर होगा और y निर्देशांक y निर्देशांक के बराबर होगा, है ना बच्चों। तो हम इसे अलग अलग कर लेते हैं। देखिए ये x निर्देशांक है यहाँ पे दो और यहाँ पे x निर्देशांक है वन प्लस के बटा दो, ये आपस में बराबर होंगे। इसी प्रकार से y निर्देशांक है माइनस तीन, तो यह बराबर होगा y निर्देशांक के जो कि है चार प्लस एल बटा दो के बराबर। अब इन्हें हम हल करेंगे, देखिए कैसे। ये दो यहाँ पर भाग हो रहा है, इस पूरी रकम के साथ ये भाग हो रहा है, उधर जाएगा तो गुना होगा, दो गुना दो हो जाएगा चार बराबर वन प्लस के। अगले स्टेप में चार, वन इसके साथ प्लस हो रहा है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा बराबर के, यानी चार माइनस एक तीन बराबर के, तो ये के की वैल्यू आ गई के बराबर तीन। इसी प्रकार से हम यहाँ एल का वैल्यू निकालेंगे, माइनस तीन, दो यहाँ पर इस चार प्लस एल से भाग हो रहा है, उधर जाएगा तीन माइनस तीन के साथ तो गुना हो जाएगा, तो तीन दूनी छः, साथ में साइन माइनस का बराबर चार प्लस एल। अगले स्टेप में देखिए चार यहाँ एल के साथ प्लस हो रहा है, बराबर से इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा और उधर बच गया एल। तो ये हो गया माइनस माइनस प्लस छः और चार दस, साथ में साइन माइनस का क्योंकि दोनों रकमें माइनस की हैं, बराबर एल, इसका मतलब एल का मान आ गया माइनस दस। ठीक है बच्चों, तो हमें के और एल का मान ज्ञात करना था, यानी कि हमें बिंदु ए के निर्देशांक निकालने थे। तो हम यहाँ पर लिख देंगे बिंदु ए के निर्देशांक हैं के कोमा एल थे ना, देखिए के कोमा एल, अब के आया है तीन कोमा एल आया है माइनस दस, तो ये हो गए बिंदु ए के निर्देशांक। तो बच्चों यही हमारा प्रश्न था कि बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो हमने विभाजन सूत्र लगाया क्योंकि यह व्यास था, एक वृत्त का व्यास था, हमें पता है दो त्रिज्याएं आपस में बराबर होती हैं, इसका मतलब यह त्रिज्या और यह त्रिज्या, इन दोनों का अनुपात आपस में एक आ गया। तो हमने यहाँ पे विभाजन सूत्र का प्रयोग किया और हमने बिंदु ए के निर्देशांक निकाल दिए हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पर बाकी प्रश्नों के हल देखकर समझ सकते हैं। धन्यवाद।